So hello all of you, आप सभी का स्वागत है Zigyan के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। इस video में हम आपसे बताएंगे कि भाई आपके एटलीस्ट कितने परसेंटाइल पे आपको कॉलेज मिल जाएगा JEE main पे। इस बार जो आपकी परसेंटाइल आई है तो आपका कितना परसेंटाइल है तो आप सेफ हो। देखो, पहली तो आपकी प्रायोरिटी होनी चाहिए कि भाई आप IIT में जाओ, उसके लिए भी आपको एडवांस का पेपर देना है, अगला अटेम्प्ट मेंस का देना है। लेकिन फिर भी सेफ साइड के लिए हम आपको बता रहे हैं कि भाई आपको क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना होता है, क्या क्या चीज़ों को ध्यान रख के आपको काउंसलिंग और कॉलेज मिलता है, और आपको एटलीस्ट कितने परसेंटाइल, Minimum percentile मैं बताऊंगा कैटेगरी वाइज कि भाई अगर इतना परसेंटाइल आपका है तो आपको कॉलेज मिल जाएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं। देखो क्या होता है ना कि जो आपका JEE main का पेपर है उससे आपको एक तो आप IIT में जाने का रास्ता है वो, मतलब आप एडवांस के एग्जाम में बैठ सकते हो अगर आप कट ऑफ क्लियर कर जाते हो तो। तो कट ऑफ जो होती है वो जनरली क्या होती है, जनरल कैटेगरी की 90 परसेंटाइल के आसपास रहती है, EWS OBC की 75 परसेंटाइल के आसपास रहती है, और उसके बाद SC ST की और भी कम रहती है जो कैटेगरी कट ऑफ है। बट इस कट ऑफ को पार करने के लिए आपको कॉलेज नहीं मिलता है, आप बस JEE Advanced का पेपर दे सकते हो, लेकिन कॉलेज कितने वालों को मिलता है वो हम बात करेंगे। तो देखो JEE main में ना चार टाइप के आपके कॉलेजेस मिलते हैं। एक तो NITs आपको मिलता है, ठीक है, उसके बाद क्या मिलता है आपको, IIITs मिलता है, IIITs मिलता है, और क्या मिलता है भाई आपको सेंट्रली फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद सम अदर काउंसलिंग्स में भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हो JEE main के स्कोर पे, और उसके बाद कुछ प्राइवेट कॉलेजेस भी है जो आपके JEE main के पे आपको स्कॉलरशिप प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। लेकिन अब इसमें भी कैटेगरी है, NITs में आप गुड NITs भी है और एवरेज NITs भी है। गुड NITs कैसे, NIT Warangal हो गया, NIT Trichy हो गया, NIT Rourkela हो गया, ये सब क्या है अच्छे NITs। एवरेज NITs, NIT आपका भोपाल है, जयपुर है, तो ये सब एवरेज NITs है। तो सिमिलरली IIITs में भी अच्छे IIITs है, like IIIT Hyderabad, medium IIITs भी है, एवरेज IIIT आप कह लो, जैसे IIIT Kota हो गया, IIIT Ranchi हो गया, तो ये सब आपके पास ऑप्शंस है। अब सेंट्रली फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स में भी अच्छे CFTIs है, जैसे आपका पैक चंडीगढ़ हो गया, पैक चंडीगढ़, उसके बाद आपको BIT Mesra हो गया रांची का, NIAMT Ranchi हो गया, ये सब अच्छे CFTIs है। और एवरेज CFTIs भी है, जैसे असम यूनिवर्सिटी है और श्री माता वैष्णो देवी, ऐसे कई सारे आपको CFTIs मिल जाएंगे। उसी तरह सम अदर काउंसलिंग्स है, आपका जो जैक चंडीगढ़ का एक काउंसलिंग होता है उसमें आपको चंडीगढ़ के गवर्नमेंट कॉलेजेस मिलते हैं। उसके बाद आपका जैक दिल्ली का काउंसलिंग होता है, इसमें आपको दिल्ली NCR और दिल्ली के कॉलेजेस मिलते हैं। और आपके जो आप किसी पार्टिकुलर स्टेट से बिलोंग करते हो तो वहाँ के भी आप काउंसलिंग में किसी किसी स्टेट में JEE main के स्कोर पे ही आपको एडमिशन मिलता है। उसके बाद मैंने आपको बताया कि प्राइवेट कॉलेजेस में भी आपको एडमिशन मिलता है। तो अब अच्छे भी है, एवरेज भी है और लोअर रैंक NITs भी है। तो अब आप सेफ साइड का अगर गेम खेल रहे हो कि सर मुझे ये बता दो कि मैं कितने परसेंटाइल पे सेफ हूँ, तो मैं अगर उसकी बात करूंगा तो मैं लोअर ब्रांच और लोएस्ट NIT की बात करूंगा आपसे।
क्योंकि एक जो सब जो नॉर्थ ईस्ट के NITs है उसमें जाके आप कोई लोअर सी ब्रांचेस ले लोगे तो क्या होगा, आपको बहुत कम स्कोर पे मिल जाएगा कॉलेज। तो बिल्कुल है, वो मैं आपको अभी बताऊंगा, आगे चलते हैं उसके लिए। आगे आपको मैं बताऊंगा कि एक मिनट, कैटेगरी देखो होता क्या है कि मान लो कि टोटल सीट्स अगर मैं NIT, IIIT, CFTIs की अगर कैलकुलेट करूं तो जितनी सीट्स है आपके अकॉर्डिंग तो ऊपर से लेके उतनी रैंक तक के बच्चे को कॉलेज मिल जानी चाहिए और बाकी आउट हो जानी चाहिए, सिंपल सा फंडा होना चाहिए। पर ऐसा होता नहीं है। ऐसा क्यों नहीं होता है? क्योंकि यहाँ पे एक बहुत बड़ा फैक्टर है जिसको हम लोग कहते हैं रिजर्वेशन। अब रिजर्वेशन टाइप्स में क्या क्या है दोस्तों कि एक तो आपको पता है कैटेगरी रिजर्वेशन है, general, EWS, OBC, SC, ST, इनका अलग कट ऑफ है, इनके लिए अलग से सीट रिजर्व्ड है NITs, IIITs में, हर कैटेगरी का, जनरल का नहीं है, EWS, OBC, SC, ST का है। उसके बाद होम स्टेट, IIIT, CFTIs में आपको होम स्टेट कोटा नहीं मिलता है, लेकिन NITs में क्या होता है, जो 50% सीट्स है वो 50% सीट्स आप पार्टिकुलर जिस स्टेट से बिलोंग करते हो वहाँ के लिए रिजर्व रहती है। अब अगर आप उस स्टेट से बिलोंग करते हो जहाँ की पॉपुलेशन ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा एस्पायरेंट्स नहीं है, तो वहाँ बहुत पीछे रैंक तक भी आपको कॉलेज मिल जाएगी। लेकिन अब आप उस स्टेट से बिलोंग करते हो, मान लो आप बिहार से बिलोंग करते हो, NIT पटना है, तो भाई जिस स्टेट से इतने सारे एस्पायरेंट्स है उसकी कट ऑफ जो है वो होम स्टेट की आउट आउटसाइड स्टेट से ज़्यादा हो जाती है। क्यों? क्योंकि आपका स्टेट वो स्टेट पे डिपेंड करता है। अब नॉर्थ सी नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग करते हो तो आप सुनते हो कि नौ नौ लाख तक पे रैंक पे NIT मिल जाती है। क्यों? क्योंकि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में नहीं जाते इधर के बच्चे ज़्यादा, ठीक है। उसके बाद एक जेंडर रिजर्वेशन भी है, जैसे वुमेन्स को आपको यहाँ पे रिजर्वेशन देखने को मिलता है। तो इन तीनों से फिल्टर आउट करके आपको कॉलेजेस में एडमिशन मिलता है। तो ये तो एक हो गया। आगे चलते हैं हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पे। आगे मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ फाइनली कि क्या स्कोर आपका रहना चाहिए, क्या स्कोर आपका रहना चाहिए कि आपको इस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो और आपको कॉलेज में एडमिशन मिल जाए। Minimum percentile मैं अब आपको बताने जा रहा हूँ, अब सभी लोग ध्यान से सुन लो, मैं बता रहा हूँ। पहली बात तो ये कि आप अभी आप जितने एस्पायरेंट्स एग्जाम दिए हो उस हिसाब से आप रैंक कैलकुलेट नहीं करो। अभी बच्चे क्या कर रहे हैं, क्या गलती कर रहे हैं, अगर किसी की परसेंटाइल आई है 96, तो ये क्या कर रहे हैं ना कि 100 माइनस 96, चार परसेंटाइल और मल्टीप्लाई कर रहे हैं 12,000 से। मल्टीप्लाई किससे कर रहे हैं? 12,000 से। लेकिन प्रॉब्लम इसमें ये है, ऐसे तो इनके आपके अकॉर्डिंग आपकी रैंक बनती है 48,000, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि जो सेकंड अटेम्प्ट्स में कुछ यूनिक बच्चे आ जाए 96 परसेंटाइल से जिनका ज़्यादा स्कोर हो, तो वो भी तो आपसे ज़्यादा में ही काउंट होंगे। तो आप इसमें दस हज़ार रैंक और ऐड कर दो नेक्स्ट अटेम्प्ट, तो आपकी रैंक बनी कितनी, 58,000। और जितना आपका कम परसेंटाइल है 94, 93, 90, 85, उतना ज़्यादा आपको ये मार्जिन लेके चलना होगा, 10 से 15, 15 से 20, क्योंकि यूनिक कैंडिडेट्स अगले अटेम्प्ट में बहुत सारे ऐसे होंगे कि उनका परसेंटाइल जो है वो आपसे ज़्यादा आएगा। तो फॉर सेफ साइड अगर मैं बात करूं दोनों अटेम्प्ट को मर्ज करके, तो आपके पास अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आपकी परसेंटाइल 94.5 के आसपास भी है अगर, तो आपको कहीं ना कहीं कॉलेजेस मिल जाएगा, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कॉलेज आपको मिल जाएगा। उसके फ़ायदा ये होता है कि फ़ीस कम रहती है, वो मैं किसी और video में बताऊंगा कि क्या बेनिफिट्स होते हैं। लेकिन हाँ, इतना परसेंटाइल अगर आपको है जेईई मेन में तो आपको कॉलेज मिल जाएगा, अच्छी ब्रांच, अच्छा कॉलेज। तो ऑब्वियसली है कि मैंने मिनिमम की बात कर रहा हूँ, इससे जितना स्कोर आपका ज़्यादा है उतने अच्छे कॉलेज और उतना अच्छा आप ब्रांच की तरफ बढ़ोगे। अगर आप ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हो तो ये आपका लगभग तो 91.5 मिनिमम बता रहा हूं कि इतना तो आपके पास है, तो आपको कहीं ना कहीं सेंट्रली फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स में एडमिशन मिल जाएगा through JoSAA counselling. Same OBC का भी लगभग तो सेम रहता है कि अगर आपका इतना परसेंटाइल है तो आपको एडमिशन मिल जाएगा। अगर इससे कम है आपका तो आप बहुत मुश्किल है कि आपको जोसा और सीसेप के जरिए एडमिशन मिले। हाँ, आप जैक चंडीगढ़ में जा सकते हो या किसी प्राइवेट में जा सकते हो, पर जोसा काउंसलिंग के थ्रू आपको अगर एडमिशन चाहिए तो इससे कम पे तो भाई मुश्किल है, ठीक है। अब मैं शेड्यूल एससी की बात कर लेता हूँ। इससे मैं आप मान के चलो ऑन 86 परसेंटाइल अगर है लगभग तो, तो आपको, और देखो 86 परसेंटाइल मैं जनरल बता रहा हूँ। अब आप किसी ऐसे स्टेट से हो जहाँ की कटऑफ बहुत पीछे जाती है, है ना, आप वुमेन हो, लड़कियों को रिजर्वेशन रहता है, उसके बाद कैटेगरी ईडब्ल्यूएस जनरल वो तो है ही, तो ये सारे फैक्टर्स भी और भी काउंट होंगे। तो मैं ये बता रहा हूँ कि इसके आसपास हो सकता है इससे कम पे भी मिल जाए, लेकिन फिर वहाँ होम स्टेट का हो सकता है कि आपको बेनिफिट कहीं ना कहीं मिल रहा हो, ठीक है। ऐसे ही एसटी की अगर मैं बात करूँ तो और पीछे आप चले जाओ, 80 के आसपास आप आ जाओ तो आपको कहीं ना कहीं सीट मिल जाएगी। तो अगर आपका फर्स्ट अटेम्प्ट में इतना स्कोर नहीं है तो आप भूल जाओ कि जोसा काउंसलिंग में आपको कॉलेजेस मिलने जा रहा है। पर घबराने की कोई बात नहीं है, अभी अप्रैल अटेम्प्ट है हमारे पास, हमारे पास JEE ADVANCED का पेपर बाकी है, तो आपको उस पर मेहनत करना है, उस पर फोकस करना है अच्छे कॉलेजेस में जाने के लिए। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, अभी और भी बहुत सारे मैं ऐसे video लाऊंगा। So thank you and all the very best.